तूफान नहीं था, कहर था, कहर। ये बारिश शुरू हुई थी और खत्म कितने बजे हुई?
4:30 बजे। रात में बरसात हो फिर।
गुड मॉर्निंग दोस्तों, इस वक्त हूँ मैं दादरी कनीना रोड पर और मैं रिश्तेदारी में गया था कल और वहाँ से वापस आ रहा हूँ। तो कल इतनी भयानक बारिश थी दादरी और दादरी से इधर कनीना की तरफ कि बस पूछो ना। और उस बारिश ने इतना बुरा हाल कर दिया यहाँ पे। और अकेली बारिश ही नहीं थी बल्कि उसके साथ बहुत भयानक तूफान था। पेड़ पौधे तोड़ दिए हैं और जो फसलें थी ना वो जमीन पे सटा दी। अभी मैं आपको उसका दृश्य दिखाने वाला हूँ। और एक झलक देखिए आप इस इलाके की खेतों की कि किस तरह दूर दूर तक आप देखेंगे तो बस पानी पानी नजर आएगा आपको।
आप
और मैं वो अभी आपको दिखाने वाला हूँ। तो भाई हम दादरी से स्टार्ट करूँगा दिखाना कि दादरी से जब हम इस इलाके में आए तो इस इलाके के अंदर हमारी गाड़ी है ना, एक बार तो बीच में पानी में समझो डूब ही गई। हमें तो पता ही नहीं था इतनी भयानक बारिश हुई है। बारिश नहीं हुई है, तबाही हुई है। चलो देखिए दोस्तों, ले भाई ये है दादरी और भाई आधी गाड़ी डूब गई हमारी भाई। जब बंद हो गई ना गाड़ी तो भाई चाड़ा पड़ गया भाई। देखो भाई रे दादरी, ओ
शीशा धो दिया।
रहा भाई रे भाई, यो बारिश थी क्या था रे
तो पास कितना बुरा हाल हो रहा है।
भाई, कमाल हो गया। और गांव में घुस गया भाई पानी खेतों का। भयानक बारिश भाई दादरी वाले इलाके में, और कितना बुरा हाल कर दिया देखिए भाई फसलों का। यो बाजरा है और बिल्कुल धरती से सटा दिया देखिए, बहुत बुरा हाल भाई। और ये पूरे इलाके में है, किसी एक खेत की बात नहीं है। इतना भयानक तूफान था कल। और इन दिनों में भाई मैंने तो पहली बार तबाही देखी तूफान की। ले भाई इसे कहते हैं सितंबर की बारिश, भयानक बारिश।
क्यों आ रहा खेताड़ा।
तारीख की बारिश है भाई ये कल की। और देखो भाई दूर तक झील ही झील बना दिया। अरे यहाँ पर पानी कभी इकट्ठा नहीं होता था, इतनी भयानक बारिश हो।
हाँ यही है
लगभग कितने बजे बारिश शुरू हुई थी और खत्म कितने बजे हुई?
4:30 बजे। रात में बरसात हो फिर एक बार 7:30 बजे, 7 बजे खत्म हो गई थी।
अच्छा, मतलब बारिश बहुत तगड़ी थी, भयानक।
हाँ तगड़ी का खुद भयानक है
अच्छा, आगे रास्ता है कि नहीं? वो ट्रक वापिस आ रहा
ना, रास्ता बंद है, कते ब्लॉक हो रहा रास्ता कते गाड़ी ना जाओ वापसी नहीं तो
तो गाड़ी किधर से जाएंगी? दादरी नहीं जाना, मैंने तो कनीना जाना है।
ना तो आप यही साइड ना जाओ, इससे समय दातोली दातोली फिर सीढ़ियाँ नहीं आओ।
अच्छा अच्छा, तो भाई इधर रास्ता है ना पूरी तरह बंद हो चुका है और ट्रक गाड़ियां सब वापस मुड़ के आ रही हैं और हमने भी भाई वापस जाना पड़ेगा।
हाँ
आप देख रहे मेरे पीछे ट्रक वापस बैक हो रहे हैं और इधर भी बहुत सारे ट्रक थे, वो देखो आप सारे बैक हो रहे हैं। सारा रास्ता ब्लॉक हो गया है, पानी पानी हो गया है। मुझे भी वापस चलना पड़ेगा और देखते हैं कहीं से रास्ता मिल जाए तो। तो भाई ने जैसा बताया उसके अकॉर्डिंग है ना, मैं गाड़ी को यहाँ से बैक कर लेता हूँ क्योंकि आगे रास्ता जाम है। ये आज स्कूल का व्लॉग नहीं है, किसान अन्नदाता के नाम का एक व्लॉग है।
ट्रक बैक होता हुआ भाई मैं इसका साइड लूंगा रिक्वेस्ट करके थोड़ी सी।
मोड़ा तो पहले
तो भाई ट्रक वाला साइड कैसे देगा पता नहीं।
यो हो जाएगा कि रोड दातोली।
हाँ तो हम आगे, ये दातोली सड़क होगी जो भाई सामने आ रहा है, मैं इससे पूछूंगा। हाँ जी, हमने कनियाना जाना था।
भाई ये
नहीं वो तो बंद है, ट्रक गाड़ियां सब आ तो गई
बंद कर दिया।
बंद, ये बारिश है और पेड़
एक मिनट पूरा ते।
दातोली हो गया बताया।
हाँ, जो आगे ही जा होगा ना 300 मीटर।
हाँ राम राम ताऊ। अरे यो जेबीसी देख सकते हो, यो पानी है ना खेत का, यो गांव में जा रहा और गांव में जो पानी घुस रहा है उसे बंद करने की कोशिश की जा रही है। कहने का मतलब है बाढ़ सी आ गई है और भाई बड़ी चिंता का विषय है, आप देख सकते हो। और उधर है ना गाड़ियों की वजह से सड़क भी ब्लॉक सी होती दिख रही है, यानी कि तूफान नहीं था, कहर था, कहर। के साथ साथ हूँ और खेतों के साथ साथ भाई, और यो मैंने एक लिंक रोड लिया, इस लिंक रोड से मैं निकलने की कोशिश करूंगा, लेकिन कहीं तक मुझे दूर दूर तक केवल पानी पानी दिखाई दे रहा है। हालांकि ये सड़क थोड़ी ऊंचे में बनी हुई है और इधर बनी है, इधर ऊंचाई है, लेकिन मुझे खतरा यूं हो रहा है भाई कहीं आगे कहीं और जाके न फंस जाऊं। चलो देखता हूं मैं। और एक बार तो मेरा मन था कि भाई मैं हाईवे से निकलूं, लेकिन भाई क्या करूं, किसानों की दुर्दशा हो रही उसको देखा नहीं गया, इसलिए वीडियो बनाने के लिए मैं इधर आया हूं। ये देख सकते हो रहे हैं। तो भाई आज अपने इलाके में रास्ते पूछ पूछ के मुझे निकलना पड़ रहा है, क्योंकि जो लोकल रास्ते हैं ना इस इलाके के गांव के, उनके रास्ते मैं जानता नहीं हूँ। तो अभी ट्रैक्टर वाले भाई का बहुत बहुत धन्यवाद, उन्होंने हमें रास्ता बताया। चलो उस रास्ते पे निकलते हैं, कह रहे कि वो थोड़ा ठीक है, वहां से निकल जाएंगे। भाई इन अंडरपास का क्या फायदा है, पानी निकल नहीं सकता, आपके रास्ते बंद हो जाते हैं, इन अंडरपास के अंदर से निकलते हैं तो डूबने का खतरा, वो बाइक वाइक वाला तो निकल ही नहीं सकता है भैया, पता नहीं क्यों। तो भाई फिलहाल हम ठीक ठाक रास्ते पर आ गए हैं। पानी तो दोनों तरफ भरा हुआ है, लेकिन सड़क लेवल से काफी ऊंची है। पेड़ पौधा टूटा हुआ दिखाई नहीं दिया। इधर शायद तूफान नहीं था, तूफान का इलाका पीछे छूट चुका है, लेकिन पानी भाई यहाँ भी खेतों में भरा हुआ है और फसलें भी है ना पानी में डूबी हुई हैं। अब पानी कब सूखेगा कब नहीं, तब तक ये फसलें गल जाएंगी। तो भाई किसान की तो जो कमाई है ना वह ऐसे हथेली पे रहती है। और कहा भी गया है कि किसान का तो दाना घर के अंदर तब तक नहीं गिरता ना, तब तक वो अपना नहीं होता। तो भाई ये आज का वो व्लॉग था और इस वीडियो को मैं यहीं क्लोज करता हूँ। तो वीडियो को लाइक शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। भाई मिलेंगे फिर एक नए वीडियो में। अब भाई तो क्या बोलूं यार, आज दुख बड़ा हो रहा है इस भयानक आपदा को देखते हुए। जय हिंद दोस्तों।